Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Option Trading से रिलेटेड वो सभी ऑप्शन स्ट्रेटजी जहां पे आप उसका यूज करके Option Trading में बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में बात किया था long call, long put, short call, short put, तो मतलब ऑप्शन बायर और ऑप्शन सेलर के बारे में कि हम कॉल को बाय भी कर सकते हैं, शॉर्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको मैं दोनों के बीच में डिफरेंस बताऊंगा कि ऑप्शन बायर के साथ क्या होता है, ऑप्शन सेलर के साथ क्या होता है, आपका कौन सा सिलेक्शन होना चाहिए, आप क्या बनना चाहते हो। तो इस वीडियो को देखने के बाद वो सभी डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप इस चैनल में नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो अपडेट होता रहे। और लास्ट में हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने डिफरेंस लिखा हुआ है ऑप्शन बायर और जो ऑप्शन सेलर, तो यहाँ पे जो है ऑप्शन बायर और ऑप्शन सेलर के बीच में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहली बात तो देखिए, यहाँ पे जो ऑप्शन बायर है ये ऑप्शन को बाय करेगा, सिर्फ और सिर्फ बाय करेगा, जबकि ऑप्शन सेलर क्या करेगा, ऑप्शन को सेल करेगा। तो यहाँ पे जो बाय करने का कंसेप्ट है, यहाँ पे क्या करते हैं, लोअर प्राइस में बाय करना है, ठीक है, लोअर प्राइस में बाय करना है। अगर मैं सौ रुपये का ऑप्शन बाय करता हूँ, उसे डेढ़ सौ दो सौ में बेचूंगा तो मुझे वहाँ पे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो इस तरह से ये ऑप्शन बायर काम करेगा। और ऑप्शन सेलर का कंसेप्ट कैसा रहेगा, उसको हायर प्राइस में, मतलब कि डेढ़ सौ दो सौ जो भी उसको मिलेगा उस हायर प्राइस में सेल करना है। सेल करने के बाद जब वो नीचे आएगा तो प्रॉफिट बुक करना है, मतलब ऊपर से नीचे आएगा तो प्रॉफिट बुक करना है। तो अगर मैं दो सौ रुपये में सेल कर दूं तो मुझे सौ रुपये, अस्सी रुपये, नब्बे रुपये ऐसे अगर मैं नीचे डाउन साइड में वहाँ पे उस मुझे बाय करना होगा, तब मुझे वहाँ पे बेनिफिट मिलेगा, पहला चीज़। दूसरा, यहाँ पे ऑप्शन बायर को बाय करने के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम देनी होती है, ठीक है। मतलब अगर आप निफ्टी में काम कर रहे हैं तो निफ्टी का लॉट साइज कितना होता है, निफ्टी का लॉट साइज है पचास। अगर वहां पे जैसे मैंने बोला सौ रुपये में बाय करना है और डेढ़ दो सौ में बेचना है, तो सौ रुपये में बाय करेंगे तो यहाँ पे इंटू हंड्रेड कर दूंगा तो क्या होगा, सिर्फ आपको फाइव थाउजेंड रुपीज ही देने पड़ेंगे ऑप्शन को बाय करने के लिए। लेकिन ऑप्शन सेलर यहाँ पे क्या करेगा, उसको सेल करना है तो एक तो एक्सपोजर प्लस स्पान प्लस इस बंदे ने जो प्रीमियम पे किया है वो भी यहाँ पे प्रीमियम देनी पड़ेगी। ऐसा करके ये तीन चीज़ों से मिलके बनता है, एक्सपोजर मार्जिन, स्पान मार्जिन और प्रीमियम। तो अगर यहाँ पे एक्सपोजर, स्पान और प्रीमियम तीनों ही मैं मिला दूं तो क्या होगा, यहाँ पे जो फ्यूचर का लॉट साइज है उसका कीमत करीबन एक लाख के आसपास है निफ्टी का। तो मुझे यहाँ पे सेल करने के लिए एक लाख रुपए देने पड़ेंगे, मतलब यहाँ पे प्रीमियम जो है सिर्फ फाइव थाउजेंड देने पड़ रहे हैं और मुझे यहाँ पे सेल करने के लिए कितना, एक लाख रुपए देना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। तो इस तरह से काम करता है। अगर Banknifty है तो Banknifty में क्या होगा, डेढ़ लाख रुपए के आसपास वहां पे ये सब मार्जिन लगते हैं सेल करने के लिए, तो डेढ़ लाख रुपए पे करने पड़ेंगे। तो इस तरह से काम करेगा बायर के लिए और इस तरह से काम करेगा सेलर के लिए। उसके बाद देखिए तीसरा, यहाँ पे अगर मैं रिस्क की बात करूं, यहाँ पे लिख देता हूं रिस्क फैक्टर, तो इसमें बाय करते हैं तो क्या रहेगा, लिमिटेड रिस्क है और प्रॉफिट कितना है, अनलिमिटेड। ठीक है, लिमिटेड रिस्क कैसा कि अगर आप बाय करते हो तो सिर्फ आपको पाँच हज़ार पे किया आपने, पाँच हज़ार तुरंत तो जीरो नहीं होगा, अगर लॉस होगा तो पाँच हज़ार से चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार कुछ भी आएगा अमाउंट, फिर जाके जीरो होगा। तो आपने मैक्सिमम अमाउंट पे किया है पाँच हज़ार, तो मैक्सिमम लॉस कितना होगा, सिर्फ पाँच हज़ार ही होगा, क्योंकि वो सौ रुपये से जीरो ही हो सकता है, जीरो से तो माइनस में नहीं जा सकता। लेकिन इस बंदे को यहाँ पे जो रिस्क है, रिस्क हो जाता है अनलिमिटेड और प्रॉफिट होता है लिमिटेड। मतलब यहाँ पे इसने शॉर्ट किया है इस सौ रुपये वाले प्रीमियम को, ठीक है, सौ रुपये वाले प्रीमियम को यहाँ पे शॉर्ट किया बंदे ने। शॉर्ट करने के बाद अगर मान लीजिए कि मार्केट वहाँ से भाग गया ऊपर, तो जहाँ पे आ, मैं समझता हूँ अगर मान के चलो कि मार्केट जो है सत्रह हज़ार पाँच सौ है और कोई न्यूज आ गई सत्रह हज़ार छः सौ है, सत्रह हज़ार छः सौ है और यहाँ का मैंने सौ रुपये में सी बाय करके रखा है, अगर कुछ न्यूज आ गई और ये गैप अप ओपनिंग हो गया, ये हो गया सीधा सत्रह हज़ार छः सौ से अट्ठारह हज़ार, मैंने होल्ड किया तो अठारह हज़ार से अठारह हज़ार दो हज़ार, अठारह हज़ार से अठारह हज़ार दो सौ, अठारह हज़ार पाँच सौ, ऐसा बढ़ता जाएगा तो जो कॉल ऑप्शन की प्राइस है वो भी बढ़ती जाएगी। तो अगर मैं स्टॉप लॉस फॉलो नहीं करूंगा तो मेरा लॉस क्या होगा, अनलिमिटेड हो जाएगा, पूरा अनलिमिटेड। मतलब सौ रुपये की जगह हो सकता है कि उसकी प्रीमियम जो है पाँच सौ हो जाए तो मुझे लॉस कितना होगा, चार सौ पॉइंट का लॉस होगा। अगर वहाँ से सौ रुपये से एक हज़ार हो गया तो दस गुना मुझे लॉस होगा। तो जो मेरा लॉस है वो यहाँ पे रिस्क जो है मेरा अनलिमिटेड है, और वहीं पे प्रॉफिट देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड है। क्यों? क्योंकि आपने सौ रुपये का ऑप्शन शॉर्ट किया है तो सौ रुपये से क्या होगा, वहाँ पे सौ रुपये से नब्बे रुपये अस्सी रुपये होते होते वो जीरो होगा। तो जीरो रुपये होगा तो आप सिर्फ सौ रुपये ही कमाएंगे। सौ रुपये कमाने के लिए आपका रिस्क अनलिमिटेड होगा। तो रिस्क फैक्टर यहाँ पे अनलिमिटेड हो जाता है ऑप्शन सेलर के लिए और प्रॉफिट लिमिटेड होता है, जबकि ऑप्शन बायर के लिए यहाँ पे अगर देखा जाए प्रॉफिट अनलिमिटेड है और रिस्क सिर्फ लिमिटेड है। यहाँ पर है प्रॉफिट के चांस कितने होते हैं, तो चांस फॉर प्रॉफिट, और देखिए यहाँ पे समझिएगा, अगर आपने सत्रह हज़ार छः सौ चल रहा है, यहाँ पे आपने सी बाई किया तो यहाँ पे जो बायर है, इस बायर को प्रॉफिट कब होगा, जब ये सत्रह हज़ार छः सौ से सात सौ, आठ सौ, नौ सौ फटाफट मूव हो जाता है उसी दिन या अगले दिन, एक दो दिन में मूव होता है, तभी जाके यहाँ पे प्रॉफिट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे चांस देखो कितने होते हैं। मार्केट का जो मूव है कैसा है, मैं समझता हूँ कि बायर हूँ कॉल ऑप्शन का, तो यहाँ पे सत्रह हज़ार छः सौ का सी बाय कर रहा हूँ, तो ये तब मूव होगा जब ये ऊपर जाएगा, पहली चीज़। दूसरा, मार्केट हो सकता है कि ये ना ऊपर जाए ना नीचे जाए, उसी रेंज में थोड़ा बहुत घूमता रहे, रेंज बाउंड हो जाए। तीसरा कि यहाँ पे ऊपर जाने का सोचा है लेकिन वो नीचे आ जाए। तो यहाँ पे तीन सिनेरियो बन रहे हैं, एक तो ये अप चला जाए, दूसरा हो जाए रेंज बाउंड, और तीसरा हो जाए डाउन। ठीक है, ये तीन सिनेरियो बन रहे हैं। तो यहाँ पे जो चांस फॉर प्रॉफिट है बायर के लिए वो सिर्फ और सिर्फ अप कंडीशन में, मतलब यहाँ पे जब अप जाएगा तभी होगा, अगर ये रेंज में रहा तो नहीं होगा। क्यों? मूव ही नहीं हो रहा तो प्रॉफिट कहाँ से होगा, क्योंकि उसमें जो थीटा की वैल्यू है वो धीरे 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 डे बाय डे देखा जाए तो वैल्यू वहीं पे रहेगी, और जो थीटा की वैल्यू वो डे बाय डे कम होता जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे जो है बायर के लिए प्रॉफिट नहीं होगा। अगर ये डाउन आ जाए, मतलब यहाँ से ऊपर ना जाके नीचे आ जाए, जो मैंने सत्रह हज़ार छः सौ का सी बाई किया है वहाँ से अगर ये नीचे आ जाए तो क्या होगा, वहाँ पे सीधा सीधा मतलब एक तरह से लॉस ही है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके निकलो या तो जीरो करो। यहाँ पे चांस फॉर प्रॉफिट कितना है, सिर्फ एक है कि ऊपर जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो सेलर के लिए वो क्या होगा, अगर ये रेंज में रहा तो वहाँ पे जो टाइम डिकेसी की वैल्यू वो धीरे धीरे डाउन हो जाएगी, तो भी इस बंदे को प्रॉफिट होगा। ये सत्रह हज़ार छः सौ भी रहा, ऊपर नहीं गया नीचे नहीं गया, तो भी यहाँ पे ऑप्शन सेलर पैसा कमाएगा। यहाँ पे एक चांस ये हो गया। दूसरा, ये जो है ऊपर ना जाके नीचे आ गया तो उसके फेवर में तो है ही है, हंड्रेड परसेंट है। तो यहाँ पे ये दो चांस मिल जाते हैं ऑप्शन सेलर के लिए। इसलिए जितने भी बड़े फंड हाउस हैं या तो जो लोग Option Trading करते हैं, शॉर्ट सेलिंग करते हैं, राइटिंग करते हैं, तो जितने भी जिनके पास फंड अवेलेबल होता है वो हेज में यूज करके वहाँ पे शॉर्ट सेलिंग करते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट कमाते हैं। तो अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे हेज पोजीशन क्या होता है, जिसमें बुल स्प्रेड, बियर स्प्रेड, ये सब कुछ समझेंगे। तो I hope ये वीडियो में आपको ऑप्शन बायर और सेलर के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.